हेलो फ्रेंट्स के और फिर से सवागत है और हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि विद्क परकार से जो फ्रेग्मेंट में मुलिक्यूल आयन है वह ठूपता है और डिडेक्टर के ऊपर स्ट्राइक करके हमारे को एक ग्राफ मिलता है तो आज हम उस ग्राफ के बारे में मिलंगी कि तुरसे घ्राफ के अंदर कि स्थ्रेस्थ में ठीक मिलती है तो होता कि हमारे पास कुछ इस तरह का मनेब एंपर रिप्रेजेंट करता हूं कि背घा यह लिए कि हुली ऐसे कर छो मिलती है कुछ भी हो सकता है इस तरह से हो सकता है यह हो सकते हैं कुछ नंबर नंबरिंग मिलेगी हमारे को यह आपर तो उसी नंबरिंग के बारे में देखे हैं किस तरह से होता है तो हम देखते हैं कि जब हम हमने देखा था पिछली वीडियो में कि हमारे पास कोई मोलिक्ट्राइन रॉता है है को मोलीकिलर रायन था यह लोता मोलीक्ण राएन गजय को finger grand क्लिए टेकर में ब्रेकिन ब्रोट सब्सक्राइब को तो से फ्रेक्मेंट अब मैं को एक चीज तो पता है कि जो मोलीक्ट्राइन का गट था वह वे ट मास के उपर डिपेंड कर जाएगी तो जो अभी हमारे पास ग्राफ मिलेगा जिसका वेट ज्यादा होगा हुँ हमारेको राइट-ंड-साइड मिलेगा सक् determ Also यह प्रेग्मेंट में बरेकडाउन होगए हमारेक स्थस्था लायं TV मलेक्डाउन होगा कि बीडाउन होुए आप एक हो दो आइन मिल गए फ्रेग्मेंट अइन है तो जो हमारे को पीक मिलेगी इन दोनों की पीक मिलेगी वह कुछी स्थ्रेस है अगर मेरे पास मोलिकुलर आइन की पीक अपती है तो उसका वेट इन दोनों को मिला गर है तो उसकी पीक मिलेगी इस तरह हेवियर इन दोनों की सब्सक्ством को भूनिध नियुकल मिलेगी जैसे की इसका जो वेट कर ज्यादा है तो इसका पर है यह स्थेवल भी हो होगी और मेरे को से सब्सक्राइब होगी और यह से ह।क अधो नेयुकल पामिस और पीच्छारी मिल सकती है स्फोस सिस्ट्रेस से मिल सकती है तो यह पिक में देखने ही कि सिमिले ही तो हमारे पास था तो हम इस तरह से बता सकते हैं कि मास के बेस पर या मिंग पिक्स को ड्राइव कर सकते हैं तो हम देखेंगे कि किस परकार से जो पर्षंटेज अवंडेंस है किसके माउंट ज्यादा है और वो जो पीक होगी कितनी लार्ज ओनी है कितनी स्मोल होनी ये भी देखें किस तरह से तो देखते हैं तो माल लिया कि मेरे पास है यहां पर कुछ नंबरिंग जैसे की इस तरह से दे लिया कोई और ग्राफ में मैं जीरो से स्टार्ट कर लेता हूं को कुछ इस तरह से ग्राफ में जाए यह वरिंकी वैल्यू कुछ भी हो सकती जैसे जीरो वन तू त्री प्रवाइव शिक्स सेवन एफ नाइन तेन एलेवन ट्वेल थर्टें कुछ इस तरह से आमारे पास हो सकती है तो यह किसकी वैल्यू कितनी होगी वह चीज देखेंगे तो उसको रिप्रेजेंटर रिप्रेजेंट करने के लिए देखते हैं यहां पर तो मैं एक बाइस को रफ कर देता हूं कि इसको फिर से प्रदाने आपको आप तो हमारे पास पोज अमारे पास सेंपल के अंदर आप जो मोली के लाँ ने जो सेंपल ली आवा उसमें जो मोली के लेवह अलग लग अलग अब कि परसंटेज में हुआ तो जो पीक आई योपीक डिपेंड करेगी किस आयन की कि परसंटेज ज्यादा है वह उतना ही उसकी जो पीक होगी वो लंगी होगी जैसे कि स्पोज मेरे पास कार्बन के लिए पीक है मैं आपर दिखा देता हूं तूर अब चुछ इस तरह से पीक दिखा लेए ठीक है इसके लावा और दिखा लेटें पीक अब अब अगर मैं उनकी परसंटेज अब अन्डेस की बात करो ने चर में तो जुबकार कार्बन है इसके आइसोटोप्स की बात करें तो कार्बन के थ्री आइसोटोप्स है कार्बन 12 कार्बन 13 कार्बन 14 तो कार्बन 12 के माउंट है वो मैं फ्रन्ट फक्रवंट्थ अ कि Celia मैंस्के देखेaire Sh thats अल्ट श्रूबरम की बात करतां लिए अ कपर मां लितां आपल का सब्सक्राइं कर आए grow के लिए नेक्स त्रेका कर घंत कि कि दिया मारे पास होस्ट थाइटेन रिए नेश्टा कार्बन सोटेंगे लिए तोक आने आहां हो पर हमारे पास तो कितना के लिए तो गडिया रोड़ क्या वेल कारवन 충्र्टी अभी यहां पर क्या कारवं सबसे ज्यादा परसेंटेगेस गयांदे इना। तो उसकी तो प्रेक वह भी सबसे राधा मिले ही तो हम इस संप फिक Month J है उसके देखेंगे 1.10 परसेंट है तो उससे कम होगी यह दिखा लिया और कारबन फॉर्टी वह बिल्कुल बिल्कुल ही कम है वन पार्ट ऑप दा ट्राइलियंस तो वह हम बिल्कुल माइन उट्षा दिखाएंगे वह इतनी होगी यह परसेंटेज अबंडेंस के लिए तो इतना मास नंबर बढ़ता जाएगा हमारा जो यह पर नंबरिंग वह राइट एंड साइड इंक्रीज होती जाएगी इसे प्रकार से में ऑक्सिजन के लिए लिए लेता हूं तो ऑक्सिजन 16 ने मेरे पास औक्सिजन 16 वो मेरे पास 99.75 परसेंट है तो उसके लिए मैंने यह पीग दिखा लिए दूसरी तरफ जो औक्सिजन 18 है यहां पर मास नंबर इंक्रीज हुआ इसलिए मेरे को यह राइट एंड साइड लिए मैंने वह कितना देर गा जिरो पैंट टू जिरो 45% औक्सिजन 18 ठीक है इसी परकार से कलोरिन के केस में मगा भाद करूआ तो कलोरीं केस में भी कुछ इसी परकार से है तो कलोरीं देखने कि लूए मैं वह कितना है 35 और कलोरें 37 अब पर अगर आप देखोगे यह जो भीक मिले गया में यह इसकी कि वन थार्ड है तो यह जो सेंटी फाइब तो सेंटी फाइब इसका थ्री टाइमस है 25 परशेंट का तो यहां पर जो पीग मिलेगी ना यह तीन गुना बड़ी मिलेगी यहां से तो यह आप देख सकते हैं यहां पर हम लगा लेंगे वन पार्ट यह प्रोक्स टू एंड यह तो वन थार्ड होगी तो इस परकार्शें में लग लग पीग मिलेगी इसके अलावा लिखने के लिए अगर हम यहां पर इसके मास नंबर को यहां पर रिप्रेजेंट करेंगे कि मांगे टोटल मास मेरे पास कोई एम था इसका मैं कार्बन के मास को मैं मानता हूं और अगर नंबर एक कंट्रेजन के लिए आइसघ्स मेरे अगर उसको अगर lucDER करने मधे आंने यहां और इसको और इसको कार्बन तो वैल को सब्सक्राइब करेंगे तो इस परकार से हमारे को ग्राफ मिलता है तो हम ग्राफ को इस परकार से रिप्रेजेंट करते हैं और हमारे जैड रिश्यो को रिप्रेजेंट करता है तो यह था मारे पास ग्राफ के बारे में अगर आपको कोई डाउट है तो वह आपको कमेंट कर सकते हैं बता सकते हैं ठीक है थेंक्यू